Hello friends, welcome to learn services, this is RamSoni. आज हम डिस्कस करेंगे बेसिकली Coronavirus के Origin के बारे में। Coronavirus के Origin का कहाँ से हुआ बेसिकली Origin, इसकी जांच करने के लिए जो बाइडेन है, US President Joe Biden, इन्होंने बेसिकली ऑर्डर दिया है अमेरिकन इंटेलिजेंस को कि आप इसकी जल्द से जल्द जांच करें और अमेरिकन इंटेलिजेंस यूनिट जो है उसको 90 दिन का टाइम दिया है कि जितने भी एफर्ट्स हैं आप उसको डबल ट्रिपल जितना भी करते हैं, बट 90 दिन में वी वांट कंप्लीट क्लैरिटी कि बेसिकली Coronavirus का Origin कहाँ हुआ। तो let's talk about this one. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, हालांकि चाइना ने यहाँ पर काफ़ी नाराजगी जताई है। और देखिए यहाँ पे देखा जाए तो कई सारे न्यूज़पेपर ने दिखाया भी है, US President Joe Biden orders intelligence report on COVID-19 origin within 90 days. 90 दिन के भीतर ये intelligence report मांगी है कि हाँ 90 दिन के भीतर आप ये सारा का सारा बताएं कि आखिर कोविड का Origin कहाँ से हुआ। इस सभी के बारे में बात करें, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक वैसे देखा है तो, लेकिन आप ये देख सकते हैं Wuhan institute of virology C S आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रॉपर तरीके से देखा जाए तो ऐसा कहा जा रहा है कि यहीं से कोविड स्प्रेड हुआ है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, basically many people are saying right now. तो यहाँ पे इनका कहना यह है, यूएस इनका कहना यह है कि यूएस इंटेलिजेंस से पता लगा है 90 दिन के भीतर कि बेसिकली इसका Origin कहाँ से हुआ है। बिकॉज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट को यदि आप देखें तो इनका बेसिकली ओपिनियन अलग है, लेकिन यूएस इंटेलिजेंस ने पहले रिपोर्ट कुछ अलग दिया था। तो बेसिकली यहां पर जो कंफ्लिक्ट हो रहा है, यहां पर इनका कहना यह है कि यूएस जो है यहां पर ऐसा उम्मीद, बेसिकली कई लोग कहते हैं कि चाइना ने यहां पर पूरी तरीके से पार्टिसिपेट किया नहीं, और चाइना ने यहां पर जो डब्ल्यू एच ओ ने रिपोर्ट फाइंड आउट करने की कोशिश की उसमें ट्रांसपेरेंसी दिखाई नहीं। यूएस का कहना यह है कि यहां पे चाइना को फोर्स कर देगा फुल एंड ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन के लिए कि ये अपने देश में, इनके देश से Origin हुआ है Coronavirus का, तो they have to give full transparency, मतलब पूरी ट्रांसपेरेंसी, निष्पक्षता, बिल्कुल एक प्रकार से पारदर्शिता इन्हें दिखानी पड़ेगी, जो कि कई लोग कहना यह है कि चाइना ने यहाँ पे पारदर्शिता नहीं दिखाई। अब देखिए यहाँ पे बाइडेन ने देखा है तो एजेंसी को ऑर्डर दिया है कि हाँ Covid-19 का जो वायरस है ये चाइना से पहली बार जो इमर्ज हुआ है वो एनिमल से हुआ है या लेबोरेटरी से हुआ है। देखिए डब्ल्यू एच ओ की यदि हम फाइंडिंग को देखें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने फाइंडिंग थोड़ी अलग से दी है, इसलिए यहाँ पर थोड़ा डिस्प्यूट हो रहा है। तो यहाँ पर देखा है तो यहाँ पे करंटली दो ओपिनियन है। ओपिनियन क्या है? ओपिनियन ये है कि पहला कह रहा है कि हाँ चलो ठीक है, यहाँ पे कुछ लोग कहना यह है कि इसका जो ओरिजिनेशन है ये बेसिकली किससे हुआ है, एनिमल से हुआ है। स्पेशली यदि हम बात करें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट की बात करें तो इन्होंने कहा है कि ये एनिमल से Origin हुआ है, ये जो वुहान जो वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट है वहां से इसका Origin नहीं हुआ, बल्कि इनका कहना है एनिमल से हुआ है। लेकिन एज ऑफ नाउ जहां से भी हुआ हो, यदि हम देखें एज ऑफ नाउ पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 3.4 मिलियन पीपल की डेथ हो चुकी है। सोचिए 34 लाख लोगों की डेथ, पूरी दुनिया में हो चुकी है। मतलब बहुत सारी कंट्री ऐसी हैं हमारी दुनिया में जिनकी आबादी भी चौंतीस लाख नहीं है। Just think about that, not 34 lakh, 34 sorry 34 lakh people died. Can you believe this? Just a massive number. तो यहाँ पे बाइडेन ने बेसिकली अपने लोगों को, अपनी जो इंटेलिजेंस यूनिट है, एजेंसी है, उसको ऑर्डर दिया है कि आप इसका पता लगाएं नब्बे दिन के अंदर कि क्या वाकई ये स्टार्ट चाइना से हुआ है। अब यूएस एजेंसी ने पहले ही कह दिया था कि हाँ, कोविड का जो इन्फेक्शन है वुहान से स्टार्ट हुआ है, और 14 कंट्रीज ने प्रॉपरली कंसर्न रेज किया था कि हाँ, डब्ल्यू एच ओ की जो रिपोर्ट है वो यहाँ पे कहीं ना कहीं गलत है और यहाँ पे प्रॉपर तरीके से सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, डब्ल्यू एच ओ को, डब्ल्यू एच ओ को प्रॉपर सी ऐसा बोला जा रहा है कि इनको चाइना ने प्रॉपर तरीके से इनको डेटा प्रोवाइड नहीं कराए, और इससे कारण डब्ल्यू एच ओ ने इस तरह की रिपोर्ट दी कि हाँ, इसका Origin जो है एनिमल से हुआ है, समथिंग लाइक दैट. ठीक है, कुछ टीम मेंबर से कहना यह है कि China refuse to give raw Covid data. तो यहाँ पे चाइना ने प्रॉपर डेटा दिए नहीं। अब चाइना है, आप जानते हैं चाइना के बारे में मेरे को कुछ कहने की जरूरत नहीं है, आप लोग चाहे तो कह सकते हैं। अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इन्होंने भाई end of the March, March के एंड में इन्होंने बताया था कि हाँ, जो ट्रांसमिशन ऑफ वायरस है ये बैट से ह्यूमन को हुआ है, मतलब जो चमगादड़ होता है उससे ह्यूमन को हुआ है, और देखा तो फिर बाद में बाकी जो एनिमल्स हैं उनसे थ्रू ऐसे ऐसे हुआ है। तो यहाँ पे देखा है तो इनका कहना है कि लैब से जो लीक होने की जो पॉसिबिलिटी है वो बहुत ही एक्सट्रीमली अनलाइकली है, मतलब बहुत ही कम पॉसिबिलिटी इसकी है। लेकिन वहीं पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की कुछ मेंबर का कहना थोड़ी सी अलग है कि चाइना ने यहाँ पे सारे जो रॉ डेटा है वो दिया नहीं। तो ये सारा यहाँ पे कंफ्लिक्ट हो रहा है। तो इसके चलते यूएस प्रेसिडेंट ने फाइनली बोला है कि हमें नब्बे दिन के अंदर एग्जैक्ट डेटा चाहिए कि बेसिकली इसका Origin कहाँ से हुआ है, या पता लगाओ, यदि चाइना से हुआ है, यदि वुहान से ओरिजिनेट हुआ है, यदि ह्यूमन जनरेटेड वायरस है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे चाइना के ऊपर अच्छे खासे दुनिया को सैंक्शंस लगाने पड़ेंगे, क्योंकि इसमें कोई शक की बात नहीं, दुनिया में बिलियंस ऑफ द डॉलर, मैं तो कहूंगा ट्रिलियंस ऑफ द डॉलर का नुकसान हुआ है, और इसमें यदि चाइना रिस्पॉन्सिबल है तो they will have to pay the price for that one. Well, यहां पर देखा है तो चाइना ने क्या कहा है, चाइना का स्टैंड देख लेते हैं। चाइना के जो हैं जाओ की बात करें, इन्होंने बोला है कि नहीं नहीं, ये यूएस पॉलिटिक्स करने की कोशिश कर रहा है हमारे साथ में, दिस इज नॉट फेयर। और इनका कहना यह है कि हाँ, इनका जो मिलिट्री का फोर्ट डेट्रिक बेस है, इसमें जो बायोलॉजिकल इनकी लेबोरेटरी है उसका भी इन्वेस्टिगेशन करवाएं कि वहां पर क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। एनीवे, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन आप लोगों को क्या लगता है कि इसका ओरिजिनेशन यदि चाइना से हुआ हो तो क्या होना चाहिए, इसका ओरिजिनेशन यदि कहीं और से हुआ है तो क्या होना चाहिए। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमारे दुनिया में बहुत बड़ी कह सकते हैं तबाही का मंजर रहा। तो एनीवे, आपको ओपिनियन क्या है कि इसका इसका ओरिजिनेशन तो जहां से भी होगा, लेकिन इन केस यदि पता लगता है कि इसका ओरिजिनेशन वहां से हुआ होगा तो ये इसके बारे में अपने ओपिनियन क्या देना चाहेंगे। एनीवे, मैं ज़्यादा डिस्प्यूटेबल टॉपिक नहीं क्रिएट करना चाहता हूं। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। और हाँ, यदि आप psc, upsc जैसे एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारा प्लेटफॉर्म आपके लिए फुली अवेलेबल है, आप हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पर प्रॉपर तरीके से वन ईयर बैच कोर्स लॉन्च हो चुके हैं, तो आप इसे यदि ज्वाइन करना चाहते हैं तो कॉल कर सकते हैं, नंबर है double eight two six zero double three zero eight four. इसके अलावा आप RamSoni MPPSC नाम का Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं।
या learn services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लासेस के लिंक और इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। चलिए मुलाकात करते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।